Welcome to next exam. आज है 14 अप्रैल 2023 और 14 अप्रैल 2023 से Current Affairs के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन सकते हैं सारे हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे और हर क्वेश्चन से रिलेटेड इंपॉर्टेंट फैक्ट भी मैं आपको बताऊंगा, तो आप पूरा वीडियो बहुत ध्यान से देखिए। लास्ट में मैं आपसे क्वेश्चन पूछूंगा, उसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। आज की इस वीडियो की Pdf File आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से डाउनलोड कर सकते हैं। पीडीएफ आप हमारे Telegram ग्रुप से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप पर आपको सारे पीडीएफ एक साथ मिल जाएंगे और Telegram ग्रुप का लिंक मैंने इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, तो आप उस लिंक पर क्लिक करके Telegram ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, हाल ही में सेबी ने अपना 35वां स्थापना दिवस कब मनाया है? तो अभी सेबी ने अपना 35वां स्थापना दिवस 12 अप्रैल को मनाया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। एक्चुअल में 12 अप्रैल 1988 को सेबी की स्थापना हुई थी, इसीलिए हर साल 12 अप्रैल को सेबी अपना स्थापना दिवस मनाता है और इस बार सेबी ने अपना 35वां स्थापना दिवस मनाया है। अच्छा, अपने 35वें स्थापना दिवस पर सेबी ने अपना लोगो बदल दिया है। अभी तक सेबी का ये वाला लोगो था, लेकिन अब सेबी ने अपना ये नया लोगो लॉन्च कर दिया है। सेबी की फुल फॉर्म क्या है? Security and Exchange Board of India. इसकी स्थापना कब हुई? 1988 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? मुंबई में। और इसकी प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? माधबी पुरी बुच। कौन है? माधबी पुरी बुच। तो इस क्वेश्चन से आपको इतनी जानकारी मिलती है। अच्छा, आज के इस वीडियो का हम टारगेट रखते हैं 40 या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगता है, हेल्पफुल लगता है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और मैं आपको भी बोलता हूँ, डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो, चाहे छोटा सा ही टारगेट फिक्स करो, लेकिन डेली मॉर्निंग में उठकर सबसे पहले अपने लिए एक टारगेट फिक्स करो और फिर अपना पूरा दिन उस टारगेट को अचीव करने में लगा दो। आपकी लाइफ ऑटोमेटिकली अच्छी हो जाएगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में एग्री ड्रोन सब्सिडी प्राप्त करने वाली पहली कंपनी कौन सी बनी है? तो गरुड़ एरोस्पेस, ये एग्रीकल्चर ड्रोन सब्सिडी प्राप्त करने वाली पहली कंपनी बनी। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। गरुड़ एरोस्पेस ये ड्रोन का एक इंडियन स्टार्टअप है और ये कंपनी एग्रीकल्चरल ड्रोन सब्सिडी प्राप्त करने वाली पहली कंपनी बन गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी सबसे अधिक आपराधिक देशों की रैंकिंग में कौन शीर्ष पर रहा है? तो सबसे अधिक आपराधिक देशों की रैंकिंग में वेनेजुएला टॉप पर रहा है? तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। वेनेजुएला फर्स्ट पे है, पपुआ न्यू गिनी सेकंड पे है और अफगानिस्तान थर्ड पे है। अब वेनेजुएला टॉप पर है तो ये है मैप में वेनेजुएला। वेनेजुएला की कैपिटल क्या है? कराकस। वेनेजुएला की करेंसी क्या है? Venezuelan dollar. और वेनेजुएला के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? Nicolas Maduro. कौन है? Nicolas Maduro. अच्छा, सबसे अधिक आपराधिक देशों की रैंकिंग में अपना देश भारत कौन से नंबर पे है? तो अपना देश भारत है सतहत्तरवें नंबर पे। कौन से नंबर पे? सतहत्तरवें नंबर पे है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन सा राज्य तीन दिवसीय बैसाखी महोत्सव आयोजित कर रहा है? तो अभी जम्मू कश्मीर तीन दिवसीय बैसाखी महोत्सव आयोजित कर रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब जम्मू कश्मीर कर रहा है तो ये है मैप में जम्मू कश्मीर। जम्मू कश्मीर के लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है? मनोज सिन्हा। और अभी मनोज सिन्हा ने जम्मू में ट्यूलिप गार्डन का उद्घाटन किया। एरेटर कम डांसिंग फाउंटेन का उद्घाटन श्रीनगर में किया गया। एशिया का सबसे बड़ा ट्यूलिप गार्डन ये जम्मू कश्मीर में खुल गया है। जम्मू कश्मीर में डोडा में सबसे ऊंचा प्रतिष्ठित राष्ट्रीय ध्वज लगाया गया है। एशिया की अब तक की सबसे लंबी साइकिल रेस श्रीनगर में शुरू हुई है। पर्यटन मंत्रालय ने जम्मू में पहली स्नो मैराथन का आयोजन किया है। बेस्ट एडवेंचर टूरिज्म डेस्टिनेशन का अवार्ड जम्मू कश्मीर को मिला है और भारत में जम्मू कश्मीर में पहली बार लिथियम के भंडार मिले हैं। अच्छा, जम्मू कश्मीर में दच्चीग्राम नेशनल पार्क है, किश्तवाड़ नेशनल पार्क है, जम्मू कश्मीर में डल झील है, बुलर झील है। इतना आप जम्मू कश्मीर के बारे में याद रखिए। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर कहाँ खुलेगा? तो ये बेंगलुरु में खुलेगा। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। कंस्ट्रक्शन की एक नई टेक्नोलॉजी है थ्री डी प्रिंटेड टेक्नोलॉजी, इससे पहला डाकघर बेंगलुरु में खुलेगा। ये 1100 स्क्वायर फीट में बना है, लगभग 23 लाख रुपए की लागत से इसे बनाया गया है और 23 दिन में ये बनकर तैयार हो जाएगा। जो नॉर्मल कंस्ट्रक्शन होता है उससे 30 से 40 परसेंट इसकी कॉस्ट कम आती है। ये है भारत का पहला थ्री डी प्रिंटेड डाकघर, ये अभी बेंगलुरु में खुलेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी एडीआर की रिपोर्ट के अनुसार देश में सबसे अधिक संपत्ति वाले मुख्यमंत्री कौन है? तो एडीआर यानी कि एसोसिएशन फॉर डेमोक्रेटिक रिफॉर्म्स, इसकी अभी एक रिपोर्ट आई है और इस रिपोर्ट के अकॉर्डिंग पूरे देश में जितने भी चीफ मिनिस्टर हैं उनमें सबसे अधिक संपत्ति वाले चीफ मिनिस्टर हैं जगन मोहन रेड्डी। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। जगन मोहन रेड्डी फर्स्ट नंबर पे है, इनके पास 501 करोड़ रुपए की संपत्ति है। दूसरे नंबर पे पेमा खांडू हैं, इनके पास एक सौ तिरसठ करोड़ रुपए की संपत्ति है। अच्छा, सबसे अधिक संपत्ति वाले जगन मोहन रेड्डी हैं। माइंड में ये भी क्लिक करना चाहिए कि सबसे कम संपत्ति वाले चीफ मिनिस्टर कौन है, तो सबसे कम संपत्ति वाले चीफ मिनिस्टर हैं ममता बनर्जी, पश्चिम बंगाल की चीफ मिनिस्टर ममता बनर्जी। इनके पास सिर्फ 15 लाख रुपए की संपत्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत के सबसे उम्र दराज अरबपति केशव महिंद्रा का निधन हुआ है। इनका कितने वर्ष की उम्र में निधन हुआ? तो केशव महिंद्रा, इनका अभी 99 वर्ष की उम्र में निधन हुआ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। ये थे महिंद्रा एंड महिंद्रा ग्रुप के पूर्व चेयरमैन केशव महिंद्रा, इनका अभी 99 वर्ष की उम्र में निधन हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का सफल ट्रायल किस शहर में किया गया? तो अभी कोलकाता में भारत की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का ट्रायल सफलतापूर्वक पूरा किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। कोलकाता में हुगली नदी के नीचे 520 मीटर की सुरंग में इसका सफलतापूर्वक ट्रायल पूरा किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में मार्च 2023 में ICC player of the month कौन बने हैं? तो बांग्लादेश के ऑलराउंडर साकिब अल हसन और रवांडा की महिला क्रिकेटर हेनरीट इशिमोवे, ये दोनों ICC player of the month बने। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है, उपयुक्त दोनों। ये हैं साकिब अल हसन, ये बांग्लादेश के ऑलराउंडर हैं, ये men's player of the month बने हैं। और ये हैं हेनरीट इशिमोबे, ये रवांडा की ऑलराउंडर हैं और ये women's player of the month बनी है। अच्छा, फरवरी माह का ICC player of the month Harry Brook, ये इंग्लैंड के थे और एशले गार्डनर ये ऑस्ट्रेलिया के थी, इन दोनों को चुना गया। अब आईसीसी यानी कि इंटरनेशनल क्रिकेट काउंसिल, इसकी स्थापना कब हुई? 1909 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? दुबई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? ग्रेग बार्कले। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस देश में H three N eight bird flu से दुनिया की पहली मौत दर्ज की गई? तो अभी चाइना में H three N eight bird flu से दुनिया की पहली मौत दर्ज की गई। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। ये बर्ड फ्लू का नया स्ट्रेन है एच थ्री एन एट और इससे अभी दुनिया की पहली मौत चाइना में एक महिला की हुई है। अब चाइना तो ये है मैप में चाइना, चाइना की कैपिटल क्या है? बीजिंग। चाइना की करेंसी क्या है? रेनमिनबी। और चाइना के प्रेजेंट टाइम पे प्रेसिडेंट कौन है? जी जिनपिंग। अभी स्वनिर्मित अरबपतियों में चाइना टॉप पर रहा है। चाइना की संसद ने नए प्रीमियर के रूप में ली कियांग को नामित किया है। चाइना ने संचार उपग्रह झोंगसिंग 26 का प्रक्षेपण किया। चाइना ने अमेरिका में अपने दूत चिन गांग को नया विदेश मंत्री बनाया है और वैज्ञानिक पत्रों के प्रकाशन में चाइना टॉप पर रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में दुनिया का दूसरा सबसे मजबूत टायर ब्रांड कौन सा बना है? तो दुनिया का दूसरा सबसे मजबूत टायर ब्रांड बना है एमआरएफ। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब एमआरएफ, तो एमआरएफ की स्थापना कब हुई? 1946 में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? चेन्नई में। और इसके प्रेजेंट टाइम पे चेयरमैन कौन है? के एम ममेन। कौन है? के एम ममेन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य के सुहेलवा अभ्यारण्य में बाघों का पहला फोटोग्राफ प्रमाण दर्ज किया गया है? तो सुहेलवा अभ्यारण्य ये उत्तर प्रदेश में है और इसमें अभी बाघों का पहला फोटोग्राफ प्रमाण दर्ज किया गया। तो इस क्वेश्चन का बी ऑप्शन सही है। आपको पता है अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कर्नाटक के बांदीपुर में बाघों का आंकड़ा जारी किया। तो प्रेजेंट टाइम पे पूरे देश में कितने बाघ हैं? इकतीस सौ सड़सठ। 2019 में जो आंकड़ा जारी किया गया था उसमें उनतीस सौ सड़सठ थे, लेकिन प्रेजेंट टाइम पे इकतीस सौ सड़सठ बाघ हैं। और अभी सुहेलवा अभ्यारण्य में बाघों का पहला फोटोग्राफ प्रमाण दर्ज किया गया है। ये सुहेलवा अभ्यारण्य उत्तर प्रदेश में है। इसकी स्थापना 1988 में की गई थी। ये उत्तर प्रदेश के श्रावस्ती, बलरामपुर और गोंडा जिले के लगभग चार सौ बावन किलोमीटर के एरिया में फैला हुआ है। चार सौ बावन स्क्वायर किलोमीटर के एरिया में ये फैला हुआ है। अब उत्तर प्रदेश, तो ये है मैप में उत्तर प्रदेश। उत्तर प्रदेश की कैपिटल क्या है? लखनऊ। और लखनऊ है गोमती नदी के किनारे स्थित। उत्तर प्रदेश के चीफ मिनिस्टर हैं योगी आदित्यनाथ। उत्तर प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। उत्तर प्रदेश का राजकीय पशु है बारहसिंगा, राजकीय पक्षी है सारस या क्रौच, राजकीय पुष्प है पलास और राजकीय वृक्ष है अशोक का वृक्ष। अभी उत्तर प्रदेश के महाराजगंज जिले में विश्व का पहला एशियाई किंग गिद्ध संरक्षण केंद्र बना है। उत्तर प्रदेश सरकार ने शिक्षा सेवा चयन आयोग स्थापित करने की घोषणा की है। एससीओ की पहली पर्यटन और सांस्कृतिक राजधानी वाराणसी को घोषित किया गया है। उत्तर प्रदेश सरकार ने इलेक्ट्रिक वाहनों की खरीद पर रोड टैक्स और पंजीकरण शुल्क माफ करने की घोषणा की है। उत्तर प्रदेश सरकार ने फैमिली आईडी पोर्टल लॉन्च किया है। अच्छा, उत्तर प्रदेश में दुधवा नेशनल पार्क है, कतरनिया घाट वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है और पीलीभीत टाइगर रिजर्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में जारी एआई इंडेक्स रिपोर्ट 2023 में कौन शीर्ष पर रहा? तो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस बेस्ड जो स्टार्टअप हैं इनमें इन्वेस्टमेंट के मामले में अमेरिका टॉप पर रहा है। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब अमेरिका टॉप पर है तो अमेरिका के प्रेसिडेंट कौन है? जो बाइडन। अभी तापमान वृद्धि के मामले में अमेरिका टॉप पर रहा। भारतीय मूल की ममनीत कोलन अमेरिकी राज्य कनेक्टिकट की पहली सहायक पुलिस प्रमुख बनी है। रवि चौधरी अमेरिका की वायुसेना के सहायक सचिव बने हैं और एरिक गारसेटी भारत में अमेरिकी एम्बेसडर नियुक्त हुए हैं। अच्छा, इंडिया और अमेरिका के बीच में कौन कौन सी डिफेंस एक्सरसाइज होती हैं? कोप इंडिया, टाइगर ट्रंप, वज्र प्रहार और युद्ध अभ्यास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस कंपनी को मिनी रत्न कैटेगरी फर्स्ट का दर्जा दिया गया? तो अभी solar energy corporation of India को मिनी रत्न कैटेगरी फर्स्ट का दर्जा दिया गया। तो इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही है। Solar energy corporation of India, इसकी स्थापना कब हुई? 2011 में, और इसका हेडक्वार्टर कहाँ पे है? न्यू दिल्ली में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कौन दो दिवसीय इटली के दौरे पर गए हैं? तो हमारे प्रेजेंट टाइम के वाणिज्य एवं उद्योग मंत्री हैं पीयूष गोयल, ये अभी दो दिवसीय इटली के दौरे पर गए हैं। तो इस क्वेश्चन का सी ऑप्शन सही है। अब इटली, तो ये है मैप में इटली। इटली की कैपिटल क्या है? रोम। इटली की करेंसी क्या है? यूरो। और इटली के प्रेजेंट टाइम पे प्राइम मिनिस्टर कौन है? जियोर्जिया मेलोनी। कौन है? जियोर्जिया मेलोनी। अब लास्ट वीडियो के क्वेश्चन का आंसर। लास्ट वीडियो में मैंने आपसे क्वेश्चन पूछा था कि हाल ही में कौन सा राज्य इलेक्ट्रॉनिक नॉलेज नेटवर्क से जुड़ा है? तो अभी बिहार इलेक्ट्रॉनिक नॉलेज नेटवर्क से जुड़ा, यानी कि इस क्वेश्चन का ए ऑप्शन सही था और लगभग सभी स्टूडेंट ने इसका आंसर सही दिया। मोस्टली स्टूडेंट ने इसके बारे में डिटेल में लिखा। मैं आपको एक बार फिर बोलूंगा, क्वेश्चन के बारे में आपको जितना ज़्यादा से ज़्यादा पता हो आप लिखा करो, क्योंकि जो चीज़ें आप लिख देते हो फिर उन्हें आप कभी नहीं भूलते। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन, आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य की गोंड पेंटिंग को जीआई टैग मिला है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इनमें से आपको अपना आंसर बताना है। और इसके अलावा हम हमारे फेसबुक पेज पर previous year question daily post करते हैं, तो आप फेसबुक पर नेक्स्ट एग्जाम सर्च करके हमारा फेसबुक पेज ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपको बहुत हेल्प करते हैं। अगर आपको किसी क्वेश्चन में कोई डाउट होता है या आपको अपने करियर से रिलेटेड भी कोई प्रॉब्लम है, तो आप इंस्टाग्राम पर Indresh R C, I N D R E S H R C, Instagram पर इंद्रेश आर सी सर्च करके आप मेरे साथ जुड़ सकते हैं और कोई भी डाउट, कोई भी confusion without any hesitation discuss कर सकते हैं। अच्छा, आज के इस वीडियो का आप टारगेट जरूर याद रखना। आज के इस वीडियो का टारगेट है चालीस या लाइक का। तो अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है, हेल्पफुल लगा है, तब आप इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर किया करो। और आपके पास जो भी स्टडी रिलेटेड व्हाट्सएप और फेसबुक ग्रुप हैं, उनमें आप इस वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो। तो ये था आज का हमारा Current Affairs का वीडियो। आपको ये वीडियो कैसा लगा प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। और अगर अभी तक भी आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आपको इस चैनल से निश्चित ही मदद मिलेगी। जब भी आप इसे सब्सक्राइब करेंगे तो बराबर में एक बेल आइकन बन के आएगा, आप उस बेल आइकन पर जरूर क्लिक कर लें, जिससे कि आपको डेली मॉर्निंग में Current Affairs की वीडियो मिलती रहे। Next exam always with you. Thanks for watching.